जय माता दी, नमस्ते। तो आज की इस वीडियो में हम लोग गुरुवार का व्रत का नियम क्या है इसके बारे में हम लोग जानेंगे। गुरुवार का व्रत कब से करना चाहिए, कब तक करना चाहिए, कितने दिनों से कितने दिनों तक करना चाहिए, तो इन सभी के बारे में हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और इसके बारे में जानते हैं। हिंदू धर्म में हर दिन किसी न किसी देवी या देवता को समर्पित होता है। इसी प्रकार गुरुवार का दिन जगत के पालनहार प्रभु श्री हरि को समर्पित माना गया है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार गुरुवार का व्रत करने से साधक के जीवन में सुख समृद्धि बनी रहती है, लेकिन इसके साथ ही इस व्रत से जुड़े कुछ नियम का भी ध्यान रखना बेहद जरूरी है। तो अब चलिए जानते हैं कि आप गुरुवार का व्रत कब से शुरू करें। अगर आप पहली बार गुरुवार का व्रत रखने जा रहे हैं तो किसी भी माह के शुक्ल पक्ष के प्रथम गुरुवार से इस व्रत की शुरुआत कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें कि इस व्रत को पौष माह में शुरू करना अच्छा नहीं माना जाता है। लेकिन जो जातक पहले से गुरुवार का व्रत कर रहे हैं वह पौष माह में, में भी यह व्रत कर सकते हैं। तब चलिए जानते हैं कि कितने गुरुवार का व्रत करना चाहिए। यदि आप गुरुवार का व्रत शुरू करना चाहते हैं तो पाँच, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन, एक सौ एक आदि दिनों तक उपवास कर सकते हैं। इसके साथ ही सोलह गुरुवार का व्रत रखना भी अच्छा माना जाता है। वहीं आप गुरुवार का व्रत एक, तीन, चार या सात साल तक भी कर सकते हैं। तो अब चलिए जानते हैं गुरुवार के व्रत के पूजा के नियम के बारे में। गुरुवार के दिन सुबह जल्दी उठकर विष्णु जी और बृहस्पति देव का ध्यान करते हुए व्रत का संकल्प ले। इसके बाद नारायण भगवान को पीले वस्त्र, पीले फूल, पीले फल, मिठाई आदि चढ़ाएं। इसके बाद गुरुवार व्रत कथा का पाठ करें। साथ ही केले के पेड़ की भी पूजा करें और अपनी पूजा में भी केले के पत्तों को शामिल करें। अंत में विष्णु जी की आरती करें। बस इस बात का ध्यान रखें कि गुरुवार व्रत में नमक का उपयोग नहीं करना चाहिए। तो इस तरह आप गुरुवार का व्रत कर सकते हैं। तो ये जानकारी कैसा लगा Comment में ज़रूर बताएं और आपका कोई सवाल हो तो Comment में ज़रूर पूछें। जय माता दी, नमस्ते।